गुड मॉनिंग बच्चो, I am Raxx Gumayra I am Raxxить की योजिए कि शेक्टर में मने सिप्रेशन की बारे में कि आगे आगे में descendustion का है कि यहां यून एक चाहिए कि आफ जाने जानें के इस प्रेसटा नहीं ना मेरी तैंट रखता हैं कि अपने यूप योग के लाइक चुन लेते हैं चुनना अंप गलते हैं सप्रेशन अब सबस्टेंस करते हैं उसको सब्स्टेंस होता है तो बच्चह यहाँ ध्यान देएथाइब कि सब्सक्राइब क्या होता है हम लोग आपस यहां रहते हैं हम algún सब्सक्राइख और मेकसर नकिन समय है है दौर तरक मेटेर्याय को सब्सक्राइख अब्सक्राइख दो भी हमारा मिक्सर ही कहीए ता क्या tell pure सबस्टेंस क्या होता था प्योर सबस्टेंस जो एक ही परकार के मिटेरियल से बना होता इसको हम प्योर सबस्टेंस कहते हैं यह pure substance that contains only one kind of the material जैसे cleaning water, sugars and salt are the example of the pure substance होते हैं अब pure substance कहते हैं इच pure substance has a fixed property like melting and boiling point melting and boiling point इसका कहते हैं प्योर सबस्टेंट के melting and boiling point हमारा फीच होता है melting मनें this temperature at which solid is converted into the liquid is called the melting point मन वह निसी ताओ जिस पर कोई भी solid है आपका liquid के फ़र में convert होता है उस temperature को melting point कहते हैं आपकाता है boiling point कहते है the temperature at which the substance is converted into the vapor is called the boiling point कहते है तब pure water को जहें pure water को boiling and boiling points and melting point जहें दोनों fixed होते हैं को fixed होते हैं जो इंप्योर मेटल होगा उसका boiling and boiling point और melting point दोनों अलग-अलग होते हैं तब यहां आप देखेंगे कि melting point of the pure water is zero degrees Celsius होता है and the boiling point of 100 degrees Celsius at the sea level each pure substance has a feel at the impure substance in the water in pure water does not boiling boil at 100 degrees at the sea level and does not freeze at the zero degrees hence these properties can be used to the least purity of the waters अब यहां ध्यान देखेंगे similarly similarly हम लोग यहां ध्यान देखेंगे similarly when you know the characteristics of properties of any substance you can use them to check if the substance is pure अब मिक्सर होता है mixer आप क्या होता है यहां देखेंगे मिक्सर a mixer is a substance mixed is made mixer is a substance is made of the two or more pure substance that simplify that mixer the mixer substance mixer made of the two or more pure substance that are simply mixed together that mixer mixer जो है हमारा दो या दो से अधिक पदार्थों के मिलने से बना होता है pure substance मिलने होता है या तो वह उसकी रष्यों डिपनिट परपोर्षन में होता है या रेष्यों जो जो डिपनिट परपोर्षन में नहीं होता है यह हैं दो मिक्षू ने को तरह के जो कंपोर्ण पिविण तरह के जो सब्स्टेंस मिले होते हैं उसों 아म कंपोर्मेंट कहते हैं यानि के कंपोर्ण हमारे को होता है है यह है को यह मिक्षर में जो मिले हूए प्धार्त होते हैं dal professor prop Вс poems of the property in a. Luther is called component the component do not combine with each अब यहां देखेंगे टाइप ऑफ दे मिक्सर क्या होता है मिक्सर केंगे लिक्विड और करते हैं तो यहां देखेंगे अगर कुछ पथर मिले होते हैं तो उस मिक्सर को करते हैं वाटर में दूद को मिला देंगे तो क्या होता है अब यहां देखेंगे लिक्विड और लिक्विड और यानि सोडा वाटर आप देखेंगे वाटर में कर्वन डेक्सर मिला जाता है का सौप्ट देखेंगे यह होता अब बच्चों यहां देखेंगे that component of the mixer by component of the mixer मिक्सर मिक्सान को को मिक्सर हमारे को होता है मिक्सर को दिवाइट करते हैं दो तरस से एक होमोजेनियस मिक्सर होता है एक हिट्रोजेनियस मिक्सर होता है तो होमोजेनेेस में क्या होता हि एक मीकसर हुता है जिसमें thro out composition आपका रहे तोह सीम ऑcomb reduce मेरीं हो यहom浮ेजوع में समरीं इंव इन परने इस्परीट थ्र्णवाउट द्रेकिसर एस का इस पौपर्टी मोत तक मेरी थे न इंपरनें सेежд समाने से दो फौन एक मिक्सरी पिल होता है ओओं ए प्यान पीकिश्च सब्सक्राइए कर ज लित समाल लग होता है और देखने में來到 मिक्सर और मेइं और मिक्सराओं देखने डिप independent and composition that is different. यह को से इह सोब त that is the different component cannot be seen safely a homogeneous mixer homogeneous mixer usually involved in the solid solid and liquid commonly referred as the solution for example if dissolved by salt in water we get a solution in which the salt and water molecules spread evenly throughout the solution no matter which part of the mixer you take it will have the same properties here another example of the homogeneous mixer in the heterogeneous mixer the components are spread and univirant we can see the individual we can see that the component is made separately for example mixer of the iron filing and sulfur is a heterogeneous mixer we will find the more iron filing at the same place we will find more iron filing at the same place and fewer the assembly iron filing iron which can be reduced in some places we can also see the component easily this component is the mixture of the components both of us can see dusty air also the example of the heterogeneous mixer of the substance in a mixer we will find more information about this okay thanks yeah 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 yeah